नमस्कार दोस्तों, tech net India YouTube channel में आपका स्वागत है। आखिर एक कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर एक ऐसा डिवाइस है जो आजकल हमारी जिंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट बन गया है। कंप्यूटर हमारी डिफिकल्ट टास्क्स को आसान बना देता है क्योंकि इसके बारे में सोचना कंप्यूटर का काम होता है। हम बस इंस्ट्रक्शंस देते हैं कंप्यूटर को कीबोर्ड और माउस के थ्रू। कंप्यूटर में सीपीयू, मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस होती है। सीपीयू पर सारी प्रोसेसिंग होती है और मॉनिटर पर हम जो भी करते हैं वो दिखता है। कंप्यूटर से हम इंटरनेट उपयोग करके कई तरह के काम कर सकते हैं जैसे ऑनलाइन शॉपिंग, टिकट बुकिंग, गेम्स खेलना और बहुत कुछ। इसलिए कंप्यूटर के बिना हमारी लाइफ अधूरी रह जाती है। हर घर में आजकल कंप्यूटर जरूरी है। चलिए कंप्यूटर के बारे में जानकारी जानते हैं। कंप्यूटर क्या है? कंप्यूटर एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो डेटा को प्रोसेस करता है और जानकारी देता है। इसमें हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों होते हैं। हार्डवेयर कंप्यूटर के फिजिकल पार्ट्स को कहता है जैसे keyboard, mouse, monitor etcetera. Software programs और ऑपरेटिंग सिस्टम्स होते हैं जो कंप्यूटर को इंस्ट्रक्ट करते हैं कि क्या करना है। कंप्यूटर को हम इनपुट देते हैं, फिर वो उस इनपुट को प्रोसेस करके आउटपुट देती है। आजकल कंप्यूटर्स की मदद से हम कई तरह की एक्टिविटीज कर सकते हैं जैसे internet browsing, email, games, programming, graphic design etcetera. Computer की मदद से हमारी जिंदगी काफी आसान हो गई है। यहां से आप सुपर कंप्यूटर और क्वांटम कंप्यूटर के बारे में जान सकते हैं। कंप्यूटर का अर्थ। कंप्यूटर का अर्थ होता है एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन जो डेटा या इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करके हमें उसका आउटपुट देता है। इसके दो मुख्य हिस्से होते हैं, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर। हार्डवेयर कंप्यूटर के फिजिकल भाग होते हैं जैसे सीपीयू, कीबोर्ड, माउस और मॉनिटर। सॉफ्टवेयर वो इंस्ट्रक्शंस होते हैं जिन्हें कंप्यूटर फॉलो करता है जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम्स, एप्लीकेशंस और प्रोग्राम्स। कंप्यूटर की क्षमता है बहुत अधिक, वह किसी भी प्रकार की जटिल समस्या को हल कर सकता है, ढेर सारे डेटा को जमा कर सकता है और विश्लेषण कर सकता है। इसके अलावा हम मल्टीमीडिया, इंटरनेट, गेम्स और अनेक प्रकार की कार्यवाहियां भी कर सकते हैं। कंप्यूटर का इतिहास क्या है? हमारा कंप्यूटर इतिहास का सफर पहले ही गणना उपकरणों जैसे अबाकस के साथ शुरू होता है, जो सरल अंकगणितीय हिसाबों के लिए इस्तेमाल होता था। फिर सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में पास्कल की कैलकुलेटर और जैकार्ड लूम जैसी अधिक विकसित मैकेनिकल मशीनें आईं।
हालांकि आधुनिक कंप्यूटरों के वास्तविक विकास 20वीं सदी में ही शुरू हुआ। 1946 में पेश की गई electronic numerical integrator and computer ENIAC, जिसे आधुनिक कंप्यूटरों का जनक माना जाता है। वहां से कंप्यूटरों ने तेजी से विकास किया, मुख्य फ्रेम वाले भारी मशीनों से 1970 में पर्सनल कंप्यूटरों तक और आज के शक्तिशाली मशीनों तक। कंप्यूटर कैसे काम करता है? कंप्यूटर का कामकाज संगणकीय निर्देशों का पालन करने पर आधारित होता है। यह निर्देश एक विशेष क्रम में होते हैं जिसे हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। कंप्यूटर की कार्यक्षमता को अनुकूलित करने के लिए विभिन्न प्रकार के सॉफ्टवेयर उपयोग में लाए जाते हैं। कंप्यूटर का मुख्य भाग सीपीयू, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है, जो डाटा को प्रोसेस करता है। इसके दो घटक होते हैं, कंट्रोल यूनिट और arithmetic logic unit, ALU. Control unit सभी इनपुट और आउटपुट उपकरणों को नियंत्रित करता है, जबकि एएलयू गणनात्मक और तार्किक कार्यों को करता है। जब हमें कोई टास्क करना होता है तो हम उसे इनपुट डिवाइस जैसे कि कीबोर्ड या माउस के माध्यम से देते हैं। इस इनपुट को बाइनरी कोड में बदला जाता है, जिसे कंप्यूटर समझ सकता है। यह बाइनरी कोड सीपीयू को भेजा जाता है, जहां इसे प्रोसेस किया जाता है। सीपीयू द्वारा प्रोसेस किए गए डाटा को फिर आउटपुट डिवाइस जैसे कि मॉनिटर या प्रिंटर पर दिखाया जाता है। इस प्रकार कंप्यूटर के विभिन्न घटक एक साथ मिलकर काम करते हैं और हमारे आदेशों का पालन करते हैं। कंप्यूटर का पूरा नाम क्या है? तकनीकी रूप से कंप्यूटर का कोई पूरा नाम नहीं होता है। कंप्यूटर का पूर्ण रूप कंप्यूटर है, फिर भी कंप्यूटर का एक काल्पनिक फुल फॉर्म है। C commonly, O operated, M machine, P particularly, U used for, T technical and E educational, R research. अगर आप इसे हिंदी में ट्रांसलेट करेंगे तो कुछ ऐसा होगा। आम ऑपरेटिंग मशीन विशेष रूप से व्यापार, शिक्षा और अनुसंधान के लिए उपयोग की जाती है। कंप्यूटर की विशेषताएं। कंप्यूटर में निम्नलिखित विशेषताएं होती हैं। स्पीड। बड़ी मात्रा में डेटा संसाधित करने में एक कंप्यूटर मानव की तुलना में तेज है, क्योंकि यह कई गणनाओं को तेजी से कर सकता है। एक्यूरेसी। वैज्ञानिक और डेटा विश्लेषक वैज्ञानिक अनुसंधान और डेटा विश्लेषण जैसे सटीक परिणामों की आवश्यकता वाले कार्यों के लिए कंप्यूटर का उपयोग करते हैं, क्योंकि वे उच्च स्तर की सटीकता के साथ गणना कर सकते हैं। रिलायबिलिटी। जहां तक कंप्यूटर का संबंध है, वे अत्यधिक विश्वसनीय होने के लिए डिजाइन किए गए हैं, जिसका अर्थ है कि वे बिना टूटे या खराबी के बहुत लंबे समय तक लगातार चल सकते हैं।
वर्सटिलिटी। उद्देश्यों की एक विस्तृत श्रृंखला के लिए कंप्यूटर का उपयोग करना अत्यंत बहुमुखी है और यह बहुमुखी प्रतिभा उन्हें विज्ञान और इंजीनियरिंग से लेकर व्यवसाय और मनोरंजन के साथ साथ कई अन्य क्षेत्रों में उपयोग करने की अनुमति देती है। कंप्यूटर कैसे चलाते हैं? कुछ लोगों के लिए कंप्यूटर कैसे चलाते हैं समझना मुश्किल हो सकता है। यह खंड आपको यह समझने में मदद करेगा कि अपने कंप्यूटर को आसानी से कैसे संचालित किया जाए। आप सोच रहे होंगे कि आप एक ही समय में कीबोर्ड और माउस का उपयोग कैसे कर सकते हैं। खैर, यह इतना जटिल नहीं है। इसे कैसे करें, इसके बारे में यहाँ कुछ निर्देश दिए गए हैं। माउस पॉइंटर को उस आइकन या अक्षर पर ले जाएँ जिस पर आप क्लिक करना चाहते हैं। बाईं माउस बटन को दबाकर रखें। पॉइंटर को उस स्थान पर खींचें जहाँ आप क्लिक करना चाहते हैं। वांछित गंतव्य तक पहुँचने पर बाएँ माउस बटन को छोड़ दें। कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? आधुनिक कंप्यूटर का जनक किसे कहा जाता है? ऐसे तो बहुत से लोगों ने इस कंप्यूटिंग फ़ील्ड में अपना योगदान दिया है, लेकिन इन सब में से ज़्यादा योगदान चार्ल्स बेबिज का है, क्योंकि उन्होंने ही सबसे पहले एनालिटिकल इंजन सन 1837 में निकला था। उनके इस इंजन में एएलयू, बेसिक फ्लो कंट्रोल और इंटीग्रेटेड मेमोरी की कॉन्सेप्ट लागू की गई थी। इसी मॉडल पे ही बेस करके आजकल के कंप्यूटर को डिजाइन किया गया। इसी कारण उनका योगदान सबसे ज़्यादा है। तभी उनको कंप्यूटर के जनक के नाम से भी जाना जाता है। कंप्यूटर की परिभाषा। कंप्यूटर की परिभाषा एक इलेक्ट्रॉनिक यांत्रिक उपकरण है जो इनपुट डाटा को प्रोसेस करने, संगणकीय रूप में परिवर्तित करने और आउटपुट के रूप में प्रदर्शित करने के लिए डिजाइन किया गया है। इसका नाम अंग्रेजी शब्द कंप्यूट से आया है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। कंप्यूटर में विभिन्न घटक होते हैं, जैसे कि CPU, central processing unit, RAM, random access memory और storage devices, hard disk, SSD. Input और आउटपुट डिवाइसेस जैसे कि कीबोर्ड, माउस, मॉनिटर और प्रिंटर भी इसके महत्वपूर्ण घटक हैं। कंप्यूटर का कार्य डाटा को स्थानांतरित करना, प्रसंस्करण करना और अंतिम परिणामों को दिखाना है। यह कार्य विभिन्न सॉफ्टवेयर के माध्यम से किया जाता है, जो निर्देशों का समूह होता है जिसे कंप्यूटर द्वारा पालन किया जाता है। इस प्रकार कंप्यूटर की परिभाषा है एक यांत्रिक उपकरण जो कार्यों को स्वचालित रूप से करने, डाटा को संसाधित करने और सही नतीजों को प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है। कंप्यूटर के मुख्य कार्य क्या है? अब चलिए जानते हैं कि कंप्यूटर के मुख्य कार्य क्या क्या है। Input, data.
इनपुट वो स्टेप है जिसमें कि रॉ इंफॉर्मेशन को इनपुट डिवाइस इस्तेमाल करके कंप्यूटर में डाला जाता है। ये कोई लेटर, पिक्चर या कोई वीडियो भी हो सकता है। प्रोसेस। प्रोसेस के दौरान इनपुट हुए डेटा को इंस्ट्रक्शन के अनुसार प्रोसेसिंग की जाती है। ये पूरी तरह से इंटरनल प्रोसेस है। आउटपुट। आउटपुट के दौरान जो डेटा पहले से प्रोसेस हो चुकी है उसको रिजल्ट के तौर में शो किया जाता है। और यदि हम चाहें तो इस रिजल्ट को सेव करके मेमोरी में रख भी सकते हैं फ्यूचर के इस्तेमाल के लिए। कंप्यूटर के भाग कितने होते हैं? यदि आपने कभी किस कंप्यूटर केस के भीतर देखा होगा तो आपने ये जरूर पाया होगा कि अंदर छोटे छोटे कई कंपोनेंट्स होते हैं, वो बहुत ही ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड दिखते हैं, पर वो एक्चुअली में उतने कॉम्प्लिकेटेड नहीं होते। अब मैं आप लोगों को इन्हीं कंपोनेंट्स बारे में कुछ जानकारी दूंगा। मदरबोर्ड। किसी भी कंप्यूटर का मुख्य सर्किट बोर्ड को मदरबोर्ड कहा जाता है। ये एक पतली प्लेट की तरह दिखता है, पर यह बहुत सी चीजों की धारण किया हुए होता है, जैसे CPU, memory, connectors, hard drive और ऑप्टिकल ड्राइव के लिए, एक्सपेंशन कार्ड वीडियो और ऑडियो को कंट्रोल करने के लिए, इसके साथ साथ कंप्यूटर के सभी पोर्ट्स को कनेक्शन। देखा जाए तो मदरबोर्ड कंप्यूटर के सारे पार्ट्स के साथ डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जुड़ा हुआ होता है। सीपीयू प्रोसेसर। क्या आप जानते हैं सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी सीपीयू? इसको भी कहा जाता है। यह कंप्यूटर केस के अंदर मदरबोर्ड में पाया जाता है। इसे कंप्यूटर का दिमाग भी कहा जाता है। यह किसी कंप्यूटर के भीतर ही रहे सारे गतिविधियों के ऊपर नजर रखे हुए होता है। जितनी ज्यादा एक प्रोसेसर की स्पीड होगी उतनी ही जल्दी ये प्रोसेसिंग कर पाएगा। रैम। रैम को हम रैंडम एक्सेस मेमोरी के नाम से भी जानते हैं। ये सिस्टम का शॉर्ट टर्म मेमोरी होता है। जब भी कभी कंप्यूटर कुछ कैलकुलेशन करता है तब ये टेम्परेरीली उस रिजल्ट को रैम में सेव कर देता है। अगर कंप्यूटर बंद हो जाए तो ये डाटा भी खो जाता है। यदि हम कोई डॉक्यूमेंट लिख रहे हों तब उसे नष्ट होने से बचने के लिए हमें बीच बीच में अपने डाटा को सेव करना चाहिए। सेव करने से डेटा हार्ड ड्राइव में सेव हो तो ये लंबे समय तक रह सकती है। रैम को मेगाबाइट्स, एमबी और गीगाबाइट्स, जीबी में मापा जाता है। जितना ज्यादा रैम होगा उतना हमारे लिए अच्छा है। हार्ड ड्राइव। हार्ड ड्राइव वो कंपोनेंट है जहां सॉफ्टवेयर, डॉक्यूमेंट्स और दूसरे फाइल को सेव किया जाता है। इसमें डेटा लंबे समय तक स्टोर होकर रहता है। Power supply unit. Power supply unit का काम होता है कि मेन पावर सप्लाई से पावर लेकर उसे जरूरत के अनुसार दूसरे कंपोनेंट्स में सप्लाई करना। एक्सपेंशन कार्ड। सभी कंप्यूटर्स के एक्सपेंशन स्लॉट्स होते हैं जिससे कि हम फ्यूचर में कोई एक्सपेंशन कार्ड को ऐड कर सकें।
इन्हें PCI, peripheral components interconnect card भी कहा जाता है। लेकिन आजकल के मदरबोर्ड में बिल्ट इन ही कई स्लॉट्स पहले से होते हैं। कुछ एक्सपेंशन कार्ड के नाम जो हम पुराने कंप्यूटर्स को अपडेट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। Video card, sound card, network card, Bluetooth card, adapter. Computer hardware और सॉफ्टवेयर। कंप्यूटर हार्डवेयर को हम कोई ऐसी फिजिकल डिवाइस कह सकते हैं जिसे हम अपने कंप्यूटर में इस्तेमाल करते हैं। वही कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का मतलब है कोड्स का कलेक्शन जिसे हम अपने मशीन के हार्ड ड्राइव में इंस्टॉल करते हैं हार्डवेयर को चलने के लिए। उदाहरण के तौर पे कंप्यूटर मॉनिटर जो हम पढ़ने के लिए इस्तेमाल करते हैं, माउस जिसे हम नेविगेट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, ये सब कंप्यूटर हार्डवेयर है। वही इंटरनेट ब्राउजर जिससे हम वेबसाइट विजिट करते हैं और ऑपरेटिंग सिस्टम जिसमें कि वो इंटरनेट ब्राउजर रन होता है। ऐसी चीजों को हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। हम ये कह सकते हैं कि एक कंप्यूटर सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का सम्मिश्रण है, दोनों की समान भूमिकाएं हैं, दोनों साथ मिलकर ही कोई काम कर सकते हैं। कंप्यूटर के प्रकार। कंप्यूटर दो प्रकार के होते हैं, एनालॉग और डिजिटल। एनालॉग कंप्यूटरों को कम शक्ति की आवश्यकता होती है, लेकिन उन्हें डेटा संसाधित करने के लिए अधिक समय की आवश्यकता होती है, जबकि डिजिटल कंप्यूटरों को अधिक शक्ति की आवश्यकता होती है, लेकिन डेटा संसाधित करने के लिए कम समय की आवश्यकता होती है। जब हम कंप्यूटर शब्द सुनते हैं, हमारे मन में आमतौर पर पर्सनल कंप्यूटर की तस्वीर आती है। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि कंप्यूटर कई प्रकार के होते हैं। वे विभिन्न आकार और आकृतियों में आते हैं। आवश्यकता के अनुसार हम इनका उपयोग करते हैं, जैसे कि एटीएम से पैसे निकालने के लिए, स्कैनर बारकोड स्कैन करने के लिए, कैलकुलेटर बड़ी गणना करने के लिए। ये सभी विभिन्न प्रकार के कंप्यूटर हैं। एक डेस्कटॉप। बहुत से लोग डेस्कटॉप कंप्यूटर का इस्तेमाल अपने घरों, स्कूलों और अपने पर्सनल काम के लिए करते हैं। इनका डिजाइन कुछ इस प्रकार से होते हैं कि इन्हें हम अपने डेस्क पर रख सकें। इनके बहुत सारे पार्ट्स होते हैं, जैसे monitor, keyboard, mouse, computer case. दो लैपटॉप। लैपटॉप के बारे में आप तो जानते ही होंगे जो कि बैटरी पावर्ड होते हैं। ये बहुत ही ज्यादा पोर्टेबल होते हैं, जिससे इन्हें कहीं भी और कभी भी ले जाया जा सकता है। तीन टैबलेट। अब बात करते हैं टैबलेट की, जिसे हम हैंडहेल्ड कंप्यूटर भी कहते हैं, क्योंकि इसे बड़ी आसानी से हाथों में पकड़ा जा सकते हैं। इसमें कीबोर्ड और माउस नहीं होते, बस एक टच सेंसिटिव स्क्रीन होता है जिसे टाइपिंग और नेविगेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Example iPad. चार सर्वर्स। एक सर्वर कुछ इस प्रकार का कंप्यूटर है जिसे हम इंफॉर्मेशन के आदान प्रदान के लिए इस्तेमाल करते हैं।
उदाहरण के तौर पे जब भी हम कोई चीज इंटरनेट में खोजते हैं, वो सारी चीजें सर्वर में ही स्टोर होती हैं। कंप्यूटर का उपयोग। कंप्यूटर का उपयोग हम अपने जीवन में हर जगह करते आ रहे हैं और करते रहेंगे। ये हमारा एक अंग सा बन गया है। मैंने इसके कुछ इस्तेमाल को आपकी जानकारी के लिए नीचे लिखी हुई है। एजुकेशन। शिक्षा में इनका सबसे बड़ा हाथ है। अगर कोई स्टूडेंट को किसी चीज के बारे में जानकारी चाहिए तब उसे कुछ मिनटों में ही ये जानकारी उपलब्ध हो जाती है इसकी मदद से। रिसर्च से पता चला है कि कंप्यूटर की मदद से किसी भी स्टूडेंट की लर्निंग परफॉर्मेंस में काफी बढ़ोतरी हुई है। आजकल को घर बैठे ही ऑनलाइन क्लासेस की मदद से पढ़ाई की जा सकती है। हेल्थ एंड मेडिसिन। ये हेल्थ और मेडिसिन के लिए एक वरदान है। इसकी मदद से आजकल मरीजों का इलाज बहुत ही आसानी से हो जाता है। आजकल सभी चीजें डिजिटल हो गई है, जिससे बड़ी आसानी से रोग के बारे में पता चल जाता है और उस हिसाब से उसका इलाज भी पॉसिबल है। इससे ऑपरेशन भी आसान बन गए हैं। साइंस। ये तो साइंस की ही then है। इससे रिसर्च में बहुत ही आसानी होती है। आजकल एक नया ट्रेंड चल रहा है जिसे कोलैबोरेटरी भी कहा जाता है, जिससे दुनिया के सारे साइंटिस्ट एक साथ मिलकर काम कर सकते हैं। इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है कि आप कौन से देश में मौजूद हो। बिजनेस। बिजनेस में इसका बहुत बड़ा हाथ है प्रोडक्टिविटी और कंपेटिटिवनेस को बढ़ने के लिए। इसका इस्तेमाल मुख्य तौर से marketing, retailing, banking, stock trading में होता है। यहां सभी चीजें डिजिटल होने के कारण इसकी प्रोसेसिंग बड़ी ही फास्ट हो गई है और आजकल कैशलेस ट्रांजैक्शन पे ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जा रहा है। रिक्रिएशन एंड एंटरटेनमेंट। एंटरटेनमेंट के लिए ये एक नया अड्डा बन गया है। किसी भी चीजों के बारे में आप बात करो, जैसे मूवीज, स्पोर्ट्स या रेस्टोरेंट्स, कहीं की भी बात करो, इनकी इस्तेमाल सभी जगह है। गवर्नमेंट। आजकल तो गवर्नमेंट भी इनकी इस्तेमाल के ऊपर ज्यादा फोकस दे रही है। यदि हम बात करें traffic, tourism, information broadcasting, education, aviation, सभी जगह में इनके इस्तेमाल से हमारा काम बहुत हो आसान हो गया है। डिफेंस। सेना में भी इनका इस्तेमाल काफी हद तक बढ़ गया है, जिसकी मदद से अब हमारी सेना और ज्यादा सशक्त बन गई है, क्योंकि आजकल सभी चीजों को कंप्यूटर की मदद से कंट्रोल किया जाता है। इसका उपयोग हमारी आवश्यकताओं के अनुसार बहुत सारी जगहों पर होता है। अब तक आपको कंप्यूटर का इंट्रोडक्शन मिल चुका होगा। मुझे पूर्ण आशा है कि मैंने आप लोगों को कंप्यूटर क्या है और इसकी विशेषताएं के बारे में पूरी जानकारी दी और आशा करता हूं आप लोगों को इस कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के बारे में समझ आ गया होगा। यह वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।